चावल की महंगाई को काबू करने के लिए सरकार की तरफ से की गई कोशिशें कुछ रंग लाती दिख रही हैं। बीते एक हफ्ते में देश की बड़ी मंडियों में चावल के भाव औसतन 100 से 200 रुपए प्रति क्विंटल कम हुए हैं। सरकार ने पिछले हफ्ते ही टूटे हुए चावल के एक्सपोर्ट पर बैन लगाया था, साथ ही चावल की कुछ किस्मों के निर्यात पर 20 फीसद ड्यूटी भी लगाई थी। हालांकि सरकार की ये कोशिश निर्यात को चोट पहुंचाएगी। US डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर यानी USDA ने अपनी grain world market and trade report में कहा है कि चावल के एक्सपोर्ट पर बैन लगाने से भारत इस ट्रेड से बाहर हो जाएगा। सर, भारत से ब्रोकन राइस के निर्यात पर रोक लगाई क्यों गई, आखिर इसके पीछे की वजह क्या थी?
शुभम, हमारी सेंट्रल के संस्करण में आपका स्वागत है। आ, हम शुरुआत कर रहे हैं चावल की खबर से। ब्रोकन राइस का के निर्यात पर रोक से भारत को कुछ नए बाजार जो मिले थे वो बाहर हो जाएंगे और ये बात बिल्कुल सही है। ब्रोकन राइस का निर्यात भारत से दो वजह से इस पर रोक लगाई गई थी। पहली चीज़ तो ये कि भारत में ब्रोकन राइस का इस्तेमाल बाकी चीज़ों के अलावा एनिमल फीड्स में भी किया जाता है और बाजार से सरकार के पास इस बात की खबर थी कि टूटे हुए चावल की कीमत बाजार में जनवरी में सोलह रुपये प्रति किलो थी, जो बढ़कर बाईस रुपये प्रति किलो हो गई और अब बढ़कर सत्ताईस अट्ठाईस रुपये हो गई थी। भारत में एनिमल फीड्स में चूंकि गन्ने की और बाकी चीज़ों का इस्तेमाल एथेनॉल बनाने में होता है, तो अब एक बड़ा हिस्सा टूटे हुए राइस का भी एनिमल फीड्स बनाने में जाता है। हालांकि इसका इस्तेमाल एनिमल फीड्स में दुनिया की कई अन्य जगहों पर भी होता है। ब्रोकन राइस के सहारे भारत ने चाइना का मार्केट खास तौर पर उस वहां पहुंच बनाई थी, क्योंकि चीन में ब्रोकन राइस का इस्तेमाल नूडल्स बनाने में होता है। भारत के भीतर जो खरीफ के उत्पादन में गिरावट दिखाई दी, घरेलू बाजार में पशु चारे की कीमतें जो बढ़ी और ख़ासतौर से जो एनिमल फीड्स की कीमतें बढ़ी, उसकी वजह से सरकार को ब्रोकन आइस का निर्यात भारत से रोकना पड़ा, पूरी तरह बंद करना पड़ा। ये एक किस्म का नुकसान था, कोलेटरल डैमेज था, पर यह नुकसान भारतीय बाजार में कीमतें कम रखने के लिए और के, के लिए कि उठाया गया। हालांकि इसका इसका नुकसान ये होगा कि जो नए बाजार भारत ने ब्रोकन राइस के जरिए साउथ ईस्ट एशिया के हासिल किए थे, वहाँ वियतनाम का के पहुंचने की या वियतनाम का चावल ज़्यादा पहुंचने की संभावनाएं दिखाई दे रही हैं।
सर, दूसरा सवाल मेरा कि आगे चलकर, अभी तो ये ब्रोकन राइस की बात थी, कि आगे चलकर आपको लगता है और चावल की किस्मों पर भी प्रतिबंध लगाया जा सकता है?
शुभम, जो आंकड़े हमारे पास उस हिसाब से करीब सेंट्रल गवर्नमेंट को अभी जो ताजे आंकड़े अनाज भंडार से लेकर सरकार की तरफ से आ रहे हैं, उससे सरकार को इस बार करीब 6 से 12 मिलियन टन के हिट की उम्मीद है ओवरऑल खरीफ के प्रोडक्शन में, जो कि 112 मिलियन टन रहने के की संभावना, जिसमें छः सौ छः से 12 मिलियन टन के लॉस की उम्मीद है। ये माना जा रहा है कि अगर खरीफ की बुवाई के बाद खरीफ के चावल के उत्पादन में और ज़्यादा कमी आई तो शायद फिर अन्य किस्मों पर और पूरे चावल के निर्यात पर भी प्रतिबंध लगा, लगाने की नौबत आएगी। लेकिन फिलहाल सरकार की कोशिश ये थी कि चावल के भंडार में तो वो चुनौती नहीं है, रिटेल मार्केट में प्राइसेस बढ़े हुए थे जो थोड़ा कूल डाउन हुए हैं, जैसा कि शुभम ने आपको संकेत दिया है।
जो टूटे हुए चावल के सहारे जो एनिमल फीड्स के को लेकर और चारे को लेकर जो डिमांड थी उसकी कीमतों को को संशोधित करने की कोशिश की गई। हालांकि अगर आप खुदरा बाजार की कीमतों के हिसाब से देखें तो चावल की कीमतें 11 सितंबर तक का आंकड़ा हमारे पास है, पिछले साल की तुलना में नौ फीसदी ऊपर थी और थोक मार्केट में इन कीमतों में तेरह फीसदी की बढ़ोतरी थी। अब निगाहें इस बात पर है कि वास्तविक उत्पादन का आंकड़ा खरीफ के चावल के, के तरफ से क्या आता है, और अगर वो गिरावट आती है तो फिर भारत शायद जो पूरा राइस है, फुल राइस है, उसके निर्यात पर, पर के प्रतिबंध या उस पर ड्यूटी लगाने के लिए भी विचार कर सकता है।